वैसे दोस्तों अगर आपका budget under ten thousand rupees है तो इस टाइम पे बहुत सारी smartwatch आपको देखने को मिल जाती है इंडिया में और अच्छे अच्छे फीचर्स के साथ में आती हैं। इस वीडियो में मैं आपको पांच smartwatch के बारे में बताने वाला हूं जो under टेन थाउजेंड रुपीज़ आती हैं, लेकिन फीचर्स आपको बहुत ही सही इसमें देखने को मिलते हैं। कुछ smartwatch तो बिल्कुल रिसेंट लॉन्च हुई हैं और कुछ smartwatch कुछ महीने पहले लॉन्च हो चुकी हैं, लेकिन उनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा सक्सेस ये smartwatch होने वाली है। इस वीडियो को आप देखते रहिए, आपको पता चल जाएगा कि under टेन थाउजेंड रुपीज़ में कौन कौन से स्मार्ट आती हैं और उनमें कौन से फीचर्स होने वाले हैं। वैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर कुछ एक मिनिमम क्राइटेरिया बनाया हुआ है, क्योंकि जब आप टेन थाउजेंड रुपीज़ दे रहे हो तो मिनिमम आपको ये सारे फीचर्स तो एटलीस्ट देखने को मिलने चाहिए किसी भी smartwatch के लिए। जैसे कि जो smartwatch मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, इनमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी, बिल्कुल कंपलसरी है, और मिनिमम आपको सेवन डेज का बैटरी बैकअप मिलने वाला है। और जो smartwatch होंगी ये एंड्रॉइड एंड आईओएस के साथ में कनेक्ट हो सकती हैं और इसमें बिल्ट इन जीपीएस होने वाला है। इसके साथ ही साथ फिटनेस के और सारे फीचर्स होंगे, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बताने वाला हूं, अदरवाइज वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो मेन मेन पॉइंट्स मैं आपको आगे इन सभी smartwatch के बारे में बताने वाला हूं। बढ़ते हैं दोस्तों लिस्ट में आगे और नंबर वन पर मैंने सिलेक्ट किया है Realme Watch S Pro। ये भी रिसेंट लॉन्च हुई है, दो से तीन दिन पहले इंडिया में लॉन्च हुई है और under टेन थाउजेंड रुपीस ये सबसे best smartwatch हो सकती है। बात करें अगर इसके डिस्प्ले की तो Realme Watch S Pro में 1.39 इंच की सर्कुलर डिस्प्ले मिलती है जो एमोलेड डिस्प्ले है और बेसिकली टच स्क्रीन के साथ में आती है। इसमें आपको 100 प्लस फेस वॉचेस देखने को मिलते हैं। आप Realme Link app के थ्रू जाके उनको चेंज वगैरह कर सकते हो और इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल जो डिस्प्ले मिलती है Realme Watch S Pro की वो बहुत ही अच्छी आपको देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं बैटरी के बारे में, तो Realme Watch S Pro में आपको सेवन डेज का बैटरी बैकअप मिलेगा सिंगल चार्ज पे और लगभग से आपको 20 दिन का बैटरी बैकअप मिलेगा अगर आप इसको पावर सेव मोड पर यूज करते हो। और इसका जो चार्जिंग टाइम है अप्रॉक्स दो घंटे है, तो दो घंटे आप चार्ज करिए, सात दिन का मिनिमम आप बैटरी बैकअप लीजिए। तो ये भी काफी बड़ा प्लस पॉइंट है इस smartwatch के लिए। अगर बात करें यहाँ पर फिटनेस फीचर्स की, तो Realme Watch S Pro में आपको एस पी ओ टू मिलता है, हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिलती है, स्लीप ट्रैकिंग है और भी अब यहाँ पर आपको फिटनेस से रिलेटेड बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। स्पोर्ट्स मोड की अगर बात करें तो Realme Watch S Pro में आपको 15 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं। खास करके दोस्तों हम जिनको बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं ऑलमोस्ट वो सभी आपको Realme Watch S Pro में देखने को मिल जाएंगे। सेंसर्स की बात करते हैं तो Realme Watch S Pro में आपको सिक्स सेंसर्स देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर छह सेंसर दिए गए हैं, तो ऑलमोस्ट जितना यूज होना चाहिए डेली लाइफ में वो सभी सेंसर आपको Realme Watch S Pro में देखने को मिल जाएंगे। नोटिफिकेशन अलर्ट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको हर तरह का नोटिफिकेशन मिलने वाला है, चाहे कॉल का हो चाहे मैसेज का हो।
या फिर आपके खुद किसी कस्टमाइज ऐप का हो, तो हर तरह का नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और आप म्यूजिक वगैरह कंट्रोल कर सकते हो, फोटो वगैरह ले सकते हो, तो ये सारे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलते हैं। अगर बात हो यहाँ पर कनेक्टिविटी की, तो Realme Watch S Pro Android and iOS के साथ में कनेक्ट हो सकती है। अगर आपके पास में कोई सा भी फोन हो, एंड्रॉइड हो या आईओएस हो, तो Realme Watch easily connect हो जाएगी। और इसमें आपको जीपीएस भी बिल्ट इन देखने को मिलता है, ड्यूल सैटेलाइट जीपीएस है, तो एक्यूरेसी काफी तगड़ी आपको देखने को मिलेगी Realme Watch S Pro में। तो दोस्तों यही फीचर्स हैं Realme Watch S Pro के, जो मेन मेन थे मैंने आपको बता दिए। इसके बाद बढ़ते हैं आगे और दूसरे नंबर पर है दोस्तों Mi Watch Revolve। ये कुछ महीने पहले इंडिया में लॉन्च हुई है, लेकिन ये भी काफी अच्छी smartwatch है। सबसे पहले अगर बात करें इसके डिस्प्ले के बारे में, तो Mi Watch Revolve में 1.39 इंच की सर्कुलर डिस्प्ले मिलती है। ये भी एमोलेड डिस्प्ले है और टच स्क्रीन के साथ में आती है। 110 प्लस फेस वॉचेस देखने को मिलते हैं। आप इनको Xiaomi Wear app के थ्रू चेंज वगैरह कर सकते हो और इसमें भी आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है। तो जो डिस्प्ले है वो Mi Watch Revolve की भी काफी अच्छी आपको देखने को मिलने वाली है। बैटरी की बात करें तो Mi Watch Revolve में आपको सेवन डेज का बैटरी लाइफ मिल रहा है सिंगल चार्ज पे और लगभग से ट्वेंटी डेज का बैटरी बैकअप मिल रहा है पावर सेव मोड पे। इसका जो चार्जिंग टाइम है अप्रॉक्स ढाई घंटे के आसपास है, तो ढाई घंटे आप एटलीस्ट इसको चार्ज करो और सात दिन का मिनिमम बैटरी बैकअप लो, तो काफी प्लस पॉइंट है Mi Watch Revolve के लिए भी। अगर बात करें फिटनेस फीचर्स की, तो Mi Watch Revolve में दोस्तों आपको VO2 max मिलता है, हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिलती है, स्लीप ट्रैकिंग जैसे इसमें और भी बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे फिटनेस से रिलेटेड। वो आप बहुत ज्यादा डिटेल अगर चाहिए हो तो मेरी वीडियोस को देख सकते हो, मैंने पहले वीडियोस में इन सबको बता दिया है। अगर बात करें स्पोर्ट्स मोड की, तो Mi Watch Revolve में आपको 10 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं। अब जो इसमें 10 स्पोर्ट्स मोड है ये बहुत ही पावरफुल है, मतलब जिनको हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं वो ऑलमोस्ट आपको Mi Watch Revolve में देखने को मिल जाएंगे। और Mi Watch Revolve में आपको दोस्तों 6 सेंसर्स देखने को मिलते हैं, तो 6 सेंसर इसमें भी दिए गए हैं, बहुत ही काम के सेंसर हैं, तो सेंसर में भी ऐसी कोई कमी नहीं है। जिनको हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं या फिर जिनका बहुत ज्यादा यूज होता है वो ऑलमोस्ट सभी सेंसर आपको Mi Watch Revolve में देखने को मिल जाएंगे। और नोटिफिकेशन अलर्ट्स की बात करें तो भाई हर तरह का नोटिफिकेशन यहाँ पर आपको मिलने वाला है, call, message, WhatsApp, Facebook, Twitter, आप जिनको कस्टमाइज जिन ऐप्स को करोगे उन ऐप्स का भी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। इससे भी आप म्यूजिक वगैरह चेंज कर सकते हो, फोटोज वगैरह ले सकते हो, तो ये सारे काम भी आप Mi Watch Revolve से कर सकते हो। कनेक्टिविटी की बात करें तो Mi Watch Revolve Android and iOS के साथ में कनेक्ट हो सकती है। आपको Xiaomi Wear app को इंस्टॉल करना होगा, उसके थ्रू आप अपने फोन में Mi Watch Revolve को इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। अगर बात करें भाई जीपीएस की, तो इसमें आपको भी ड्यूल सैटेलाइट जीपीएस मिलता है, तो एक्यूरेसी काफी तगड़ी मिलने वाली है Mi Watch Revolve की भी। अब बढ़ते हैं दोस्तों लिस्ट में आगे और थर्ड नंबर पर है Amazfit GTS 2 mini। फिलहाल दोस्तों ये smartwatch अभी तक इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है। कल 26 दिसंबर है, कल ये smart watch basically pre booking पर जाने वाली है।
तो अगर आपको भी अमेज़फिट की स्मार्ट वॉचेस पसंद है तो डेफिनेटली आप Amazfit GTS 2 को इस टाइम पे बाय कर सकते हो अगर आपका बजट under 10,000 रुपीस है। बात करें अगर इसके डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तों 1.55 इंच की यहाँ पर आपको रेक्टेंगुलर डिस्प्ले मिलती है जो एमोलेड डिस्प्ले है और टच स्क्रीन के साथ में आती है। इसमें आपको 50 प्लस फेस वॉच देखने को मिलेगा। ये ऑनबोर्ड स्टोरेज में है, जो इनका ऐप है जिप ऐप, उसके थ्रू और भी आप फेस वॉचेस को यूज कर सकते हो और इसमें भी आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता है। बात करें अगर बैटरी की तो Amazfit GTS 2 mini में आपको 7 डेज का बैटरी बैकअप मिलता है सिंगल चार्ज पे, और अगर आप पावर सेव मोड का यूज करते हो तो अप्रॉक्स 21 डेज का यहाँ पर बैटरी बैकअप मिलता है और जो चार्जिंग टाइम है वो 2.5 से 3 घंटे के आसपास है। तो यहाँ पर जो बैटरी बैकअप आपको दोस्तों मिल रहा है बहुत ही तगड़ा मिल रहा है Amazfit GTS 2 mini का। अगर बात करें यहाँ पर फिटनेस फीचर्स की तो Amazfit GTS 2 mini में आपको SpO2 मिलता है, हार्ट रेट मॉनिटरिंग है, स्लीप ट्रैकिंग जैसे बहुत सारे आपको फिटनेस से रिलेटेड फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। वहीं पर स्पोर्ट्स मोड की बात करें तो भाई इसमें 70 प्लस स्पोर्ट्स मोड आपको देखने को मिलते हैं। दोस्तों 70 से भी ज़्यादा स्पोर्ट्स मोड Amazfit GTS 2 mini में दिए गए हैं। तो अगर आपको स्पोर्ट्स मोड की बहुत ज़्यादा डिमांड हो, बहुत सारे आप स्पोर्ट्स मोड का यूज़ करते हो, तो कहीं ना कहीं आपके लिए Amazfit GTS 2 mini एक बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। इसके बाद अगर बात करें भाई सेंसर्स की तो Amazfit GTS 2 mini में आपको 5 सेंसर्स देखने को मिलते हैं जो बहुत ही काम के हैं, जिनको हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ऑलमोस्ट वो सभी सेंसर आपको Amazfit GTS 2 mini में देखने को मिल जाते हैं। नोटिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पर आपको हर तरह के नोटिफिकेशन मिलेगा Amazfit GTS 2 mini में, चाहे कॉल का हो, मैसेज का हो, ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक, आप बहुत सारे ऐप्स को कस्टमाइज कर सकते हो, फोटोज़ वगैरह भी आप इससे ले सकते हो, सेल्फीज वगैरह, म्यूजिक वगैरह भी चेंज कर सकते हो। तो ये सारे फीचर्स आपको Amazfit GTS 2 mini में देखने को मिल जाते हैं। और जो ये Smartwatch है दोस्तों, ये एंड्रॉइड एंड iOS के साथ में कनेक्ट हो सकती है, तो आप इनको जिप ऐप इंस्टॉल करिए अपने फ़ोन में और आप जो है इसको किसी भी स्मार्टफोन के साथ में कनेक्ट कर सकते हो। इसके बाद अगर बात करें भाई जीपीएस की, तो इसमें भी आपको बिल्ट इन जीपीएस मिलता है। तो अगर आपको जीपीएस की डिमांड हो, बहुत सारे स्पोर्ट्स मोड चाहिए, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप Amazfit GTS 2 mini की तरफ जा सकते हो, क्योंकि इससे बेटर ऑप्शन under 10,000 कोई नहीं हो सकता है। इसके बाद आते हैं दोस्तों फोर्थ नंबर पर। फोर्थ नंबर पर है Amazfit की T-Rex, जो एक मतलब रफ एंड टफ वाली Smartwatch है। अगर आपको बहुत रफ एंड टफ चाहिए तो कहीं ना कहीं Amazfit T-Rex आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। इसमें आपको 1.3 इंच की सर्कुलर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है जो टच स्क्रीन के साथ में आती है, और इसमें आपको 30 फेस वॉच देखने को मिलता है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। अगर बात करें दोस्तों बैटरी की, तो Amazfit T-Rex में आपको 20 डेज का बैटरी बैकअप मिलता है सिंगल चार्ज पे। वहीं पर अगर आप इसको पावर सेव मोड पर यूज करते हो तो लगभग से 66 डेज का बैटरी बैकअप यहाँ पर देखने को मिल जाता है, और इसका जो चार्जिंग टाइम है वो 3 से 3.5 घंटे के आसपास है। तो अगर दोस्तों आपको एक ऐसे Smartwatch चाहिए जिसका बैटरी बैकअप ज्यादा होना चाहिए और रफ एंड टफ होनी चाहिए, तो आप Amazfit T-Rex की तरफ जा सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही रफ एंड टफ वाली Smartwatch है। इसके साथ साथ अगर बात करें फिटनेस फीचर्स की, तो इसमें आपका हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है, स्लीप ट्रैकिंग है और कैलोरी बर्न जैसे आपको बहुत सारे फीचर्स Amazfit T-Rex में देखने को मिल जाते हैं। स्पोर्ट्स मोड की बात करें तो इस smartwatch में आपको 14 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं, जिनको हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ऑलमोस्ट वो सभी स्पोर्ट्स मोड Amazfit T-Rex में देखने को मिल जाते हैं। सेंसर्स की बात करें तो इस smartwatch में आपको 4 सेंसर्स देखने को मिलते हैं। वैसे सेंसर्स तो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जिनका बहुत ज़्यादा यूज़ है वो सभी सेंसर आपको ऑलमोस्ट Amazfit T-Rex में देखने को मिल जाते हैं। नोटिफिकेशन अलर्ट्स की अगर बात हो तो भाई इसमें भी आपको हर तरह का नोटिफिकेशन मिलने वाला है, चाहे कॉल का हो नोटिफिकेशन हो, या फिर आपके मैसेज का कोई नोटिफिकेशन हो, या फिर आपके कुछ कस्टमाइज ऐप का नोटिफिकेशन हो, तो वो सब कुछ आपको दिखेगा Amazfit T-Rex में। इसके साथ ही साथ आप म्यूजिक वगैरह भी कंट्रोल कर सकते हो। कनेक्टिविटी की बात करें तो Amazfit T-Rex Android and iOS के साथ में कनेक्ट हो सकती है, तो बस आपको इनका ज़िप ऐप को इंस्टॉल करना होगा और इसके बाद में आपके पास कोई सा भी फोन हो आप Amazfit T-Rex को इजीली कनेक्ट कर सकते हो। और इसमें भी आपको बिल्ट इन जीपीएस मिलता है, तो जो एक्यूरेसी वगैरह है वो बहुत तगड़ी मिलने वाली है Amazfit T-Rex smart watch में। और मैं आपको लास्ट में भी बोल रहा हूँ कि ये बहुत ही रफ एंड टफ वाली smartwatch होने वाली है। अब दोस्तों लिस्ट में फिफ्थ नंबर और लास्ट पर है Amazfit GTS। अब Amazfit GTS लगभग एक से डेढ़ साल पहले शायद इंडिया में आई थी, लेकिन under टेन थाउजेंड रुपीज आज भी इसकी डिमांड बहुत ही अच्छी, बहुत ही अच्छी smartwatch आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो Amazfit GTS में 1.65 इंच की रेक्टेंगुलर डिस्प्ले मिलती है, जो एमोलेड डिस्प्ले है और टच स्क्रीन के साथ में आती है। इसमें आपको 45 प्लस फेस वॉच देखने को मिलता है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर बात करें बैटरी की तो Amazfit GTS में 14 डेज का बैटरी लाइफ मिलता है आपको सिंगल चार्ज पे। वहीं पर अगर आप इसको पावर सेव मोड पर यूज करते हो तो अप्रॉक्स आपको 21 डेज का बैटरी बैकअप मिलने वाला है। और इसका जो चार्जिंग टाइम है अप्रॉक्स 3 our के आसपास है। 3 घंटे में Amazfit GTS fully charge हो जाएगी और आपको मिनिमम 14 डेज का बैटरी बैकअप दे देगी। इसके बाद अगर बात करें फिटनेस फीचर्स की तो Amazfit GTS में आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है, कैलोरी बर्न जैसे, स्लीप ट्रैकिंग जैसे आपको बहुत सारे फीचर्स फिटनेस से रिलेटेड इस smartwatch में देखने को मिल जाते हैं। स्पोर्ट्स मोड की अगर बात हो तो भाई Amazfit GTS में 12 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर जो स्पोर्ट्स मोड है वो 12 है, लेकिन जो 12 दिए गए हैं ये बहुत ही मतलब पावरफुल हैं, जिनको हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं या फिर जिनका यूज़ बहुत ज़्यादा है, ऑलमोस्ट वो सभी स्पोर्ट्स मोड आपको Amazfit GTS में देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें यहाँ पर सेंसर्स की तो Amazfit GTS में आपको 5 सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों जो यहाँ पर 5 सेंसर दिए गए हैं ये भी काफी काम वाले सेंसर हैं जिनका बहुत ज्यादा यूज है। ऑलमोस्ट वो सभी सेंसर Amazfit GTS में देखने को मिल जाते हैं। नोटिफिकेशन अलर्ट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको हर तरह का नोटिफिकेशन मिलने वाला है इस smartwatch में, चाहे वो कॉल से रिलेटेड हो, मैसेज का हो, वेदर अपडेट हो, या फिर आपको फोटोज सेल्फीज लेनी हो, म्यूजिक कंट्रोल करना हो, या फिर किसी खुद के कस्टमाइज ऐप का नोटिफिकेशन चाहिए तो वो आप Amazfit GTS से आराम से ले सकते हो। कनेक्टिविटी की अगर बात हो दोस्तों तो यहाँ पर एंड्रॉयड एंड iOS के साथ में ये इजीली कनेक्ट हो सकता है smartwatch. तो अगर आपके पास में कोई सा फोन है, बस Amazfit Zip app को आपको इंस्टॉल करना है। इसके बाद में इजीली आप इस smartwatch को कनेक्ट कर सकते हो और सारा डेटा अपने स्मार्टफोन पर देख सकते हो। और इसमें भी आपको बिल्ट इन जीपीएस मिलने वाला है, तो मतलब कि अगर आप अपना फोन कैरी नहीं कर रहे हो तो जीपीएस से रिलेटेड जो भी डेटा है वो ये smartwatch आराम से स्टोर कर लेगी और बाद में आप अपने फोन पर सिंक करके सारा डेटा देख सकते हो। तो दोस्तों मेरे लिस्ट में ये 5 smartwatch मेरे हिसाब से best है under 10,000 रुपीज। बाकी अब आप देख लीजिएगा कि आपको कौन से फीचर्स चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से आप जो है डिसाइड कर सकते हो। वैसे इन सभी स्मार्ट वॉचेस की best बाय लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप जरूर से वहां पर जाके चेकआउट कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको पता चल गया होगा कि under 10,000 रुपीज कौन से smartwatch इस टाइम पे best होने वाली हैं। वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करें कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।